मेरे प्यारे देश्वासियों, नमस्ता, आज मन की बात का सोवाई एपिसोड है, मुझे आप सब की हजारों चिछिया मिली हैं, लाखों संदेश मिले हैं, और मैंने कोशिश किये हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा चीछियों को पढ़ पाऊं, देख पाऊं, संदेशों को जरा समझने की कोशिश करूं, आपके पत्र पढ़ते हुए कई बार मैं भावुक हुआ, भावनाओं से भर गया, भावनाओं में बह गया, और खुद को फिर समाल भी लिया, आपने मुझे मन की बात के सोवे एपिसोड पर बधाई दी है, लेकिन मैं सच्चे दिल से कहता हूँ, दरसल बधाई के पात्र तो, आप सभी मन की बात के स्रोता है, हमारे देश्वासी है, मन की बात कोटी कोटी भारतियों के मन की बात है, उनकी भावनाओं का प्रगटी करण है, साथियों, 3 अक्तूबर 2014, विजिया दस्मी का वो परव था, और हम सब ने मिलकर विजिया दस्मी के दिन मन की बात की यात्रा शुरू की थी, विजिया दस्मी यानि बुराई पर अच्छाई की जीत का परव, मन की बात भी, देश वासियों की अच्छाईयों का, सकारात्मक्ता का, एक अनोखा परव बन गया है, एक ऐसा परव, जो हर महिने आता है, जिसका इंतजार हम सभी को होता है, हम इसमें, पॉजिटिविटी को सेलिब्रेट करते हैं, हम इसमें, पीपल्स पार्टिसिपेशन को भी सेलिब्रेट करते हैं, कई बार यकिन नहीं होता, कि मन की बात को इतने महिने, और इतने साल गुजर गए, हर एपिसोड अपने आप में खास रहा, हर बार नए उधारणों की नविन्ता, हर बार देश वास्यों की नई सभरताओं का विस्तार, मन की बात में पूरे देश के कौने कौने से लोग जुड़े, हर आयू वर्ग के लोग जुड़े, बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ की बात हो, स्वच्च भारत आंदोलन हो, खादी के पती प्रेम हो, या प्रकुरती की बात, आज हादी का अमृत महोसव हो, या फिर अमृत सरोवर की बात, मन की बात, जिस विशाई से जुड़ा, वो जन आंदोलन बन गया, और आप लोगों ने बना दिया, जब मैंने ततकानीन अमेरिकी राश्पती, बराक उबामा के साथ, साज्या मन की बात की थी, तो इसकी चर्चा पूरे विश्व में हुई थी, साथियों, मन की बात, मेरे लिए तो दूसरों के गुणों की पूजा करने की तरह ही रहा है, मेरे एक मारदर्शक थे, स्री लक्ष्मन्राव जी इनामदार, हम उनको वकिल साह्प कहा करते थे, वो हमेशा कहते थे कि हमें दूसरों के गुणों की पूजा करनी चाहिए सामने कोई भी हो आपके साथ का हो आपका विरोधी हो हमें उसके अच्छे गुणों को जानने का उनसे सीखने का प्रयास करना चाहिए उनकी इस बात ने मुझे हमेशा प्रेड़ना दिये है मन की बात दूसरों के गुणों से सीखने का बहुत बड़ा माध्यम बन गई है मेरे प्यारे देश्वाच्यों इस कारक्रम ने मुझे कभी भी आप से दूर नहीं होने दिया मुझे आध है जब मैं गुजरात का मुख्यमंत्री था तो वहाँ सामाने जन से मिलना जुलना स्वाभावग्रुप से हो ही जाता था मुख्यमंत्री का कामकाज और कारकाज ऐसा ही होता है मिलने जुलने के अवसर भहुत मिलते रहते हैं लेकिन 2014 मैं दिल्ली आने के बाद मैंने पाया कि यहां का जीवन तो बहुत ही अलग है कामका स्वरू पलग, दाईत वालग, स्थितियां, परिस्थितियों के बंधन सुरक्षा का तामजाम, समय की सीमा शुरुवाती दिनों में कुछ अलग महसूस करता था खाली-खाली सा महसूस करता था पचासो साल पहले मैंने अपना घर इसले नहीं छोड़ा था कि एक दिन अपने ही देश के लोगों से संपर्ग ही मुश्किल हो जाएगा जो देश्वासी मेरा सब कुछ है मैं उनसे ही कट करके जी नहीं सकता था मन की बात ने मुझे इस चुनोती का समाधान दिया सामान ने मानवी से जुणने का रास्ता दिया पदभार और प्रोट्रोकॉल द्यवस्था तक ही सिमित रहा और जनभाव कोटी-कोटी जनों के साथ मेरे भाव विश्व का अटूट अंग बन गया हर महिने मैं देश के लोगों के हजारों संदेशों को पढ़ता हूँ हर महिने मैं देश वाज़ों के एक से एक अध्भुच स्वरूप के दर्शन करता हूँ मैं देश वाज़ों के तब त्याक की पराकाश्था को देखता हूँ मैसूस करता हूँ मुझे लगता ही नहीं है कि मैं आपसे थोड़ा भी दूर हूँ मेरे लिए मन की बात ये एक कारिकम नहीं है मेरे लिए एक आस्ता, पूजा, वरत है जैसे लोग इश्वर की पूजा करने जाते हैं तो प्रसाद की थाल लाते हैं मेरे लिए मन की बात इश्वर रुपी जनता जनार्दन के चर्णों में प्रसाद की थाल की तरह है मन की बात मेरे मन की अध्यत्मिक यात्रा बन गया है मन की बात स्वाँ से समस्ट्री की यात्रा है मन की बात अहम से वयम की यात्रा है यह तो मैं नहीं तू ही इसकी समस्कार साधना है अब कलपना करिए मेरा कोई देशवासी 40-40 साल से निर्जन पहडी और बंजर जमीन पर पैड लगा रहा है कितने ही लोग 30-30 साल से जल सवरक्षन के लिए बावणियां और तालाब बना रहे हैं उसकी सापसफाई कर रहे हैं कोई 25-30 साल से निर्धन बच्चों को पढ़ा रहा है कोई गरीबों की इलाज में मदद कर रहा है कितनी ही बार मन की भात में इनका जिक्र करते हुए मैं भावुक हो गया हूँ आकाश्वानी के साथियों को कितनी ही बार इसे फिर से रिकॉर्ड करना पड़ा है आज पिछला कितना ही कुछ आखों के सामने आये जा रहा है देश्वास्यों के इन प्रयासों ने मुझे लगातार खुद को खपाने की प्रेणा दी है साथियों मन की बात में जिन लोगों का हम जिक्र करते हैं वे सब हमारे हिरोज हैं जिनों ने इस कारकम को जिवन्त बनाया है आज जब हम सोवे एपिसोड के पड़ाव पर पहुंचे हैं तो मेरी ये भी इच्छा है कि हम एक बार फिर इन सारे हिरोज के पास जाकर उनकी आत्रा के बारे में जाने आज हम कुछ साथियों से बात भी करने की कोशिस करेंगे मेरे साथ जूड रहे हैं हर्याना के बाई सुनिल जगलान जी सुनिल जगलान जी का मेरे मन पर इतना प्रभाव इसलिए पढ़ा क्योंकि हरियाना में जेंडर रेश्यो पर काफी चर्चा होती थी और मैंने भी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का भियान हरियाना से ही शुरू किया था और इसी बीच जब सुनिल जी के सेलफी विद डॉटर केंपेंड पर मेरे नजर पढ़ी तो मुझे बहुत अच्छा लगा मैंने भी उनसे सिखा और इसे मन की बात में सामिल किया देखते ही देखते सेलफी विद डॉटर एक ग्लोबल केंपेंड में बदल गया और इसमें मुद्दा सेलफी नहीं थी टेकनोलोजी नहीं थी इसमें डॉटर को बेटी को प्रमुकता दी गई थी जीवन में बेटी का स्थान कितना बड़ा होता है इस अभियान से यह भी प्रगट हुआ ऐसे ही अनेकों प्रयासों का प्रणाव है कि आज हरियाना में जेंडर रेशियों में सुधार आया है आईए आज सुनिल जी से ही कुछ गप मार लेते हैं नवस्कार सुनिल जी नवस्कार सर्व मेरी कुशी बहुत बढ़ गई है सर आपकी आवाद सुनकर सुनिल जी सेलफी विद डॉटर हर किसी को याद है अब जब इसकी फिर चर्चा हो रही है तो आपको कैसा लग रहा है पधानमंत्री जी ये असल में आपने जो हमारे प्रदेश सर्याना से पानिपत की चोथी लड़ाई बेटियों के चेहरे पे मुस्कराट लाने के लिए शुरू की थी जिसे आपके नेत्रतों में पूरे देश ने जीतने की कोशिश की है तो वाकिए ये मेरे लिए और हर बेटी के पिता और बेटियों को चाहने वालों के लिए बहुत बड़ी बात है सुरूल जी अब आपकी बेटिया कैसी है हाथकल क्या कर रही है जी मेरी बेटिया नंदनी और याचिका है एक 7th क्लास में पढ़ रही है एक 4th क्लास में पढ़ रही है और आपकी बड़ी परसंसक है उन्होंने आपके लिए थेंक्यू प्राइम मिनिस्ट विकर के अपने क्लासमेट्स जो है लेटर भी लिखो आये थे असलों ने वाँ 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 अच्छा बीटिया को आप मेरा और मन की बात के सोत्राओं का खूब शारा अशिरवाद दीजिए बहुत बहुत सुक्रिया जी आपकी वज़े से देश की बेटियों के चहरे पे लगातार मुस्कान बढ़ रही है बहुत बहुत धन्यवाद सुनें जी जी सुक्रिया साथियो मुझे इस बात का भहुत संतोस है कि मन की बात में हमने देश की नारी शक्ती की सेंकडो प्रेना दाई गाथाओं का जिक्र किया है चाहे हमारी सेना हो या फिर खेल जगत हो मैंने जब भी महलाओं की उपलब्दियों पर बात की है उसकी खूब प्रसंसा हुई है मोहों के जरिये गाउं के चोराहों सडकों और मंदीरों की सभाय के लिए अभ्यान चलाती है ऐसे ही तमिल नाडु की वो आदिवसी महलाए जिनों ने हजारों इको फ्रेंडी टेरा कोटा कप्स निर्याद किये उनसे भी देशने खूब प्रेना ली तमिल नाडु में ही बीस हजार महलाओं ने साथ आकर बेल्लोर में नाग नदी को पनरजिवित किया था ऐसे कितने ही अभ्यानों को हमारी नारी शक्ति ने नेत्रुत दिया है और मन की बात उनके प्रेयासों को सामने लाने का मंच बना है साथियों अब हमारे साथ फोन लाइन पर एक और सज्जन मोजूद है इनका नाव है मंजूर एहमद मन की बात में जम्मू कश्मीर की पैंसिल स्लेट्स के बारे में बताते हुए मंजूर एहमद जी का जिक्र हुआ था मन की बात के इस सोवे beliefs में आपसे बात करके मुझे बहुत अच्छा लग रहा है अजा जी यह पैंसिल स्लेट्स वाला काम कैसा चल रहा है और दूसरों को भी रोजगार यहां बहुत बड़ा है इस काम मे इस्काम में अभी मेरे पास 200 प्लस है अरे वाँ मुझे बहुत खुशी हुई जी सर जी सर अभी एक दो महीने में अभी में इसको expand कर रहा हूं कि और 200 लोगों को रोज़गार बढ़ जाएगा सर्थ वाँ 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 देखिये मंजूर जी जी सर मुझे बराबर याद है और उस दिन आपने मुझे कहा था कि एक ऐसा काम है जिसकी न कोई पहचान है न स्वयम की पहचान है और आपको बड़ी पीड़ा भी थी और इस विज़े से आपको काभी बड़ी मुश्किले होती थी वो भी आप कह रहे थे लेकिन अब तो पहचान भी बन गई और दोसो से ज़्यादा लोगों को रोजगार दे रहे हैं जी सर जी सर और नया एक्सपांसन करके और दोसो लोगों को रोजगार दे रहे हैं ये तो बहुत खुजी की ख़बर दिया आपने इवन सर यहां पे जो फार्मर है सर उनका भी बहुत बड़ा इसमें फाइदा मिला सर तब से 2000 का ट्री बेचते थे अभी वही 3000-5000 तक पहुँच गया सर इतनी डिमार बढ़ गी सर इसमें तब से और अपनी पहँचान भी बनगी इसमें बहुत से आड़ रहे अपने पास सर अभी में आगे एक दो महीने में और एकस्पेंट करके और दो डाय सो दो चार गाओं में जितने भी लड़के लड़के हैं इसमें एज्यस हो सकता है उनका भी रोजी रोटी चल सकता है सर साथियों को भी मेरी तरब से बहुत बहुत शुकामना है दन्यवाद वेया साथियों हमारे देश में ऐसे कितने ही प्रतिभार्शाली लोग हैं जो अपनी महनत के बर्बुते ही सफलता के सीखर तक पहुँचे हैं मुझे आद है विशागा पत्नम के बैंकट मुल्ली प्र जादा से जादा भारतिय प्रोडक्स ही इस्तिमाल करेंगे जब बेतियां के प्रमोज जी ने LED बल्ब बनाने की छोटी यूनिट लगाई या घट मुक्तेश्वर के संतोज जी ने मैट्स बनाने का काम किया मन की बात ही उनके उत्पादों को सब के सामने लाने का माध्यम बना हमने बेकिन इंडिया के अनेक उदाहरोलों से लेकर स्पेस टार्ट अफ तक की चर्चा मन की बात में की है साथियों आपको याद होगा कुछ एपिसोड पहले मैंने मनिपूर की बहन विजय शांती देवी जी का भी जिक्र किया था विजय शांती जी कमल के रेशों से कपड़े बनाती हैं मन की बात में उनके इस अनोखे इको फ्रेंडी आइडिया की बात हुई तो उनका काम और पॉपिलर हो गया आज विजय शांती जी फोन पर हमारे साथ है नमस्ते विजय शांती जी हाव आर यू अच्छाक kulी ख़ुजा, उचछाए पॉच्छाए लांगी जी हुच्छाणों दी कर लगी भी एंक प्रेंडी पि स्वहा आरागी था रॉट यूवटा पॉबवड़ पॉच्छे आख रॉटस तेम, त्यू जी है, यौश्छाए बात में पॉचे प्रेंडिक्ड़ So now it is very popular? Yes sir, from Prime Minister Manki Bhatt program, everyone knows about the Lotus Fiber. So now you got the market also? Yes sir, I have got the market. From USA also, they want to buy in bulk, in large quantities. But I want to give from this year to spend the US also. So now you are exporter? Yes sir, from this year I export our product made in India, Lotus Fiber. So when I say vocal for local, and now local for global. Yes sir, I want to reach my product all over the globe of the world. So congratulations and wish you best luck. Thank you sir. Thank you, thank you Vijayaswanty. Thank you sir. Sathiyo, man ki baat ki ek or vishyastah rahi hai. Man ki baat ke jariye, kitinye hii jen anandolan ne, jen me bhi liya hai, aur gati bhi pakdi hai. Jaysse haemare khilon ne, haemari toy industry ko phir se sthapit karne ka mission. Man ki baat ki baat ke jariye toh shurru haa tha. Bharatiya nashla ke swan, haemare deshi dogs, us ko lhe kar jaguruta badaane ke shurru haat bhi toh man ki baat ki thii. Hum na eak aur mohii, humi. Gareeep chhoote dukan daanoh se mohlabhau nahin karen ge. Jagara nahin karen ge. Jem har ghar tiramga mohii m shurru hui, Tab bhi man ki baat naya dayishwaansyokoko is saenklb se jhodnane me khobh bumi karahi bhai. Aisse har udharan, samaj me baadlao ka karen bhenne hai. समाज को प्रेरित करने का ऐसे ही बिड़ा प्रदीप स्वांगवान जी ने भी उठा रखा है मन की बात में हमने प्रदीप स्वांगवान जी की है हिलिंग हिमालाय अचे अभियान की चर्चा की थी वो फोन लाइन पर हमारे साथ है प्रदिव जी नमस्कार सर जहिंद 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 भया कैसे हैं आप सर बहुत बढ़िया आपके वाद सुनके और भी अच्छी आपने हिमालय को हील करने को सोची अभियान भी चलाया आज कल आपका केंपेर कैसे चल रहा है सर बहुत अच्छा चल रहा है दो हजार बीस से ऐसा समानी की जितना काम हम पात साल में करते हैं अब वो एक साल में हो जाता है हाँ जी हाँ जी सर्क शुरुआत बहुत नर्वस हुई थी बहुत डरत था इस बात को लेटी की जिन्दी भरिये कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे पर थोड़ा सपोर्ट मिला और दो हजार बीस तक हम बहुत स्ट्रगल भी कर रहे थे ओनेसली लोग बहुत कम जुड़ रह रहे थे हमारे मुहीम को इतना सबज्व भी नहीं दे रहे थे बड़ दो हजार बीस के बाद जब मन की बात में जिक्र हुआ उसके बाद बहुत सारी चीजे बदल गी मतलब पहले हम साल में छे साथ क्लिनिंग ड्राय कर पाते थे आज की डेट में हम डेली बेसिस पे पांस चीजे हमने सोची नहीं कि पता नहीं कैसे हमारे देसे लोग को आप ढूंड लेते हैं कौन इतनी दूर दराग एरिया में काम करता है हमाले की चेटर में बैठके हम काम कर रहें हमारे काम को दुनिया के सामें लेके आए तो मेरे बहुत इमोशनल मोमेंट है तब यह और आधना कर रहे हैं और मुझे पक्का विश्वास है अब आपका नाम सुते ही लोकों को याद आ जाता है कि आप कैसे पहाडों की स्वच्ता अभिषान में जुडए हैं और जैसे आपने बताया कि अब तो बहुत बड़ी टीम बनती जा रही है और आप इतनी बड़ी मात्रा में डेली काम कर रहे हैं और मुझे पुरा विश्वास है कि आपके इन प्रयासों से उसकी चर्चा से अब तो कितने ही प्रवतार होई स्वच्छता से जूड़े फोटो पोस्ट करने लगे हैं अच्छी बात है आप जैसे साथियों के प्रयास के कारण बेस्टीज और वेल्थ ये लोगों के दिमाग में अब स्थीर हो रहा है और परियावरन की भी रक्षार हो रही है और हिमालाई का जो हमारा गर्व है उसको समालना सवारना वो समालने मान भी जूड़ रहा है प्रदीज जी बहुत अच्छा लगा मुझे बहुत बहुत धन्यवाद बहिया थैंक्यू सर्थ थैंक्यू सो मच जैहिं साथियों आज देश में टूरिजम बहुत तेजी से ग्रो कर रहा है हमारे ये प्राकृतिक समसाधन हो नदियां पहाड तालाब या फिर हमारे स्तीर्थ स्थल हो उन्हें साप रखना बहुत जरूरी है ये टूरिजम इंदस्ट्री की बहुत मदद करेगा परियाटन में स्वच्छता के साथ साथ हमने इंक्रेडिबल इंडिया मुमेंट की भी कई बार चर्चा की है इस मुमेंट से लोगों को पहली बार ऐसे कितनी जगहों के बारे में पता चला जो उनके आसपासी थे मैं हमेशा ही कहता हूँ कि हमें विदेशों में टूरिजम पर जाने से पहले हमारे देश के कम से कम पंदरा टूरिस्ट डेस्टिनेशन पर जरूर जाना चाहिए और यह डेस्टिनेशन जिस राज्य में आप रहते हैं वहां के नहीं होने चाहिए आपके राज्य से बाहार किसी अन्राज के होने चाहिए ऐसे ही हमने स्वच्छ सियाचिन, सिंगल यूज प्लास्टिक और इवेश जैसे गंबीर विशो पर भी लगातार बात की है आज पूरी दुनिया परियावरण के जिस इशु को लेकर इतना परेशान है उसके समाधान में मन की बात का ये प्रयास बहुत अहम है साथियो मन की बात को लेकर मुझे इस बार एक और खास संदेश युनेशको की डीजी ओद्रे औजुले का आया है उन्होंने सभी देश वाच्चों को सो एपिसोड के इस शांदार जर्ने के लिए शुब कामनाई दी है साथ ही उन्होंने कुछ सवाल भी पूछे हैं आएए पहले युनेशको की डीजी के मन की बात सुनते हैं Namaste, Excellency, Dear Prime Minister On behalf of UNESCO, I thank you for this opportunity to be part of the 100th episode of the Man Kibat radio broadcast UNESCO and India have a long common history we have very strong partnerships together in all areas of our mandate education, science, culture and information and I would like to take this opportunity today to talk about the importance of education UNESCO is working with its member states to ensure that everyone in the world has access to quality education by 2030 with the largest population in the world could you please explain the Indian way to achieving this objective UNESCO also works to support culture and protect heritage and India is chairing the G20 this year world leaders will be coming to Delhi for this event Excellency, how does India want to put culture and education at the top of the international agenda I once again thank you for this opportunity and convey my very best wishes through you to the people of India Thank you Excellency I am happy to interact with you in the 100th Man Kibat program I am also happy that you have raised the important issues of education and culture साथियों UNESCO की DG ने Education and Cultural Preservation यानी सिक्षा और संस्क्रिती संवरक्षन को लेकर भारत के प्रहासों के बारे में जानना चाहा है इस दोनों ही विशे मन की बात के पसंदिदा विशे रहे हैं बात सिक्षा की हो या संस्क्रिती की उसके सवरक्षन की बात हो या संवर्धन की भारत की यह प्राचिन परमपरा रही है इस दिशा में आज देश जो काम कर रहा है वो बाकई बहुत सरहानी है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी हो या ख्षेत्रिय भासा में पढ़ाई का विकल्प हो एजुकेशन में टेक्रोरजी इंटेग्रेशन हो आपके ऐसे अनेक प्रयास देखने पर मिलेंगे वर्षों पहले गुजरात में बहतर सिक्षा देने और ड्रोप आउट डेट्स को कम करने के लिए गुणोत्सव और साला प्रवेश उत्सव जैसे कारकम जन भागीदारी के एक अध्भूत मिशाल बन गए थे मन की बात में हमने ऐसे कितने ही लोगों के प्रयासों को हाइलाइट किया है जो निस्वार्त भाव से सिक्षा के लिए काम कर रहे हैं आपको याद होगा एक बार हमने ओडिसा में ठेले पर चाह बेचने वाले स्वर्गिया डीप प्रकास राव जी के बारे में चर्चा के थी जो गरीब बच्चों को पढ़ाने के मिशन में लगे हुए थे जारखन के गावों में डीजिटल लाइबरेरी चलाने वाले संजय कर्षब जी हो कोविर के दोरान एर लर्निंग के जरिये कई बच्चों की मदद करने वाली हैमलता एनके जी हो ऐसे अनेक सिक्षकों के उधारन हमने मन की बात में लिये हैं हमने कल्ट्रल प्रिजर्वेशन के प्रहासों को भी मन की बात में लगातार जगधी है लक्सदीप का कुमेल ब्रदर्स चलेंजर्स क्लब हो या करनाटका के क्वेम स्री ची कलाचेतना जैसे मंच हो देश के कोने कोने से लोगों ने मुझे चिठी लेकर ऐसे उधान भीजे हमने उन तीन कमपेटेशन को लेकर भी बात की थी जो देशभक्ती पर गीत, लोरी और रंगोली से जुड़े थे आपको ध्यान होगा एक बार हमने देशभर के स्टोरी टेलर्स से स्टोरी टेलिंग के माध्यम से सिख्षा की भारतिय विधाओं पर चर्चा की थी मेरा अटूट विश्वास है कि सामूहिक प्रयास से बड़े से बड़ा बड़ाव लाया जा सबता है इस साल हम जहां आजहादी के अमरितकान में आगे बढ़ रहे हैं वहीं G20 की अत्रिक्स्ता भी कर रहे हैं यह भी एक वज़े हैं कि एजुगेशन के साथ साथ डायवर्स ग्लोबल कल्चर्स को समुरुद्ध करने के लिए हमारा संकल्प और मजबुत हुआ है मेरे प्यारे देश्वासियों हमारे उपनिशदों का एक मंत्र सद्यों से हमारे मानस को प्रेणा देता आया है चरहवेती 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 चलते रहो चलते रहो चलते रहो आज हम इसी चरहवेती चरहवेती की भावना के साथ मन की बात का सोवा एपिसोड पूरा कर रहे हैं भारत के सामाजिक ताने बाने को मजबूती देने में मन की बात किसी भी माला के धागे की तरह है जो हर मन के को जोड़े रखता है। हर एपिसोड में देशवास्यों के सेवा और सामर्थ ने दूसरों को प्रेणा दिये हैं। इस कारकम में हर देशवार्षी दूसरे देशवार्षी की प्रेणा बनता है। एक तरह से मन की बात का हर एपिसोड अगले एपिसोड के लिए जमीन तयार करता है। मन की बात हमेशा सतभावना, सेवा भावना और करतब भावना से ही आगे मरा है। आजादी के अमरुत काल में यही पोजिटिविटी देश को आगे ले जाएगी, नई उचाई पर ले जाएगी। और मुझे खुशी है कि मन की बात से जो शुरुवात हुई है, वो आज देश की नई परंपरा भी बन रही है। एक ऐसी परंपरा जिसमें हमें सबका प्रयास की भावना के दर्शन होते हैं। साथियों, मैं आज आकासवानी के साथियों को भी धनिवाद दूँगा, जो बहुत धैरिये के साथ इस पूरे कारकम को रिकॉर्ड करते हैं। वो ट्रांस्टेटर्स जो बहुत ही कम समय में बहुत तेजी के साथ मन की बात का विभिन्नक्षेत्रिय भासों में अनुवाद करते हैं। मैं उनका भी आभारी हूँ। मैं दूरदर्शन के और माय गौव के साथियों को भी धनिवाद देता हूँ। देशबरके टीवी चैनल्स, इलेक्ट्रोनिक मिडिया के लोग, जो मन की बात को बिना कॉमर्शियल ब्रेक के दिखाते हैं, उन सभी का मैं आभार व्यक्त करता हूँ। और आखिरी मैं मैं उनका भी आभार व्यक्त करूँगा, जो मन की बात की कमान सभाले हुए हैं। और ताकत से ही संभव हो पाया है। साथियों वैसे तो मेरे मन में आज इतना कुछ कहने को है कि समय और शब्द दोनों कम पड़ रहे हैं। लेकिन मुझे विश्वाद है कि आप सब मेरे भावों को समझेंगे, मेरे भावनाओं को समझेंगे, आपके परिवार के ही एक सदस्य के रूप में मन की बात के सहारे आपके बीच में रहा हूँ, आपके बीच में रहूँगा, अगले मैने हमें एक बार फिर मिलेंगे, फिर से नए विश्वों और नई जानकारियों के साथ देश वास्यों की सभलताओं को सेलिबरेट करेंगे, तब तक के लिए मुझे विदा दीजिए, और अपना और अपनों का खूब ख्याल रखिए, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार,